नमस्कार दोस्तों, YouTube रिवीजन लेक्चर में केमिस्ट्री का आज हमारा लेक्चर चार है। इस लेक्चर में हम मेटल्स एंड नॉन मेटल से रिलेटेड टॉपिक को कंप्लीटली और एलेबोरेटली डिस्कस करेंगे। हमारा बेस जो रहेगा वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का रहेगा। हम जो है इसमें कुछ एनसीईआरटी का रिलेटेड जो फैक्ट्स हैं, जो भी 68th BPSC Prelims में जिस तरह के क्वेश्चन आए थे उनसे इन्फ्लुएंस होकर इस चैप्टर से कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं उसको भी हम एक बार देखेंगे। तो जो मेटल एंड नॉन मेटल रहेगा ये दो पार्ट में आएगा वीडियो, because काफ़ी लेंदी हो रहा था और इसमें काफ़ी सारे फैक्ट्स हैं और केमिस्ट्री के ज़्यादातर क्वेश्चन जो है इसी सेक्शन से रहते हैं, तो हम इसको कोशिश करेंगे कि थोड़ा एलेबोरेटली कवर करें। तो जैसा कि हम हर बार करते हैं, अपनी क्लास जो स्टार्ट करते हैं हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देख के। तो जो मेटल और नॉन मेटल से रिलेटेड जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हैं हम उनको देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन उन्होंने मेटलर्जिकल प्रोसेस के बारे में पूछा है, in which metal is obtained in a fused state. मतलब रोस्टिंग क्या है, कैल्सिनेशन क्या है, फ्रोथ फ्लोटेशन क्या है और स्मेल्टिंग क्या है, और कौन-कौन से चीज़ों, कौन-कौन से एलिमेंट में या किस तरह के एलिमेंट में ये सब प्रोसेसेस यूज़ होते हैं, इसको हम अपने लेक्चर में पढ़ेंगे। उसके बाद फिर से वापस आके इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अगला सवाल आप देखिए कि which of the following are constituents of brass. यह सीधा सीधा पूछ रहा है कि जो एलॉय है जिसको हम ब्रास बोलते हैं, इसके कंस्टिट्यूएंट्स क्या क्या है, मतलब ये किस किस चीज़ से बना हुआ है। सेम क्वेश्चन ब्रास का सीडीपीओ में पूछा है। Stainless steel is an alloy of, मतलब ये एलॉय से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं कि कौन सा एलॉय किस चीज़ से बना हुआ है। अगर हम सारे एलॉयज़ की एक लिस्टिंग कर लें और उनकी जो भी कंस्टिट्यूएंट्स हैं उनको हम देख लें तो ये टॉपिक जो हमारा कवर हो जाएगा। Stainless steel is an alloy of iron mainly of, तो इस, ये भी आराम से कवर हो जाएगा हमारा एलॉय वाला जो हम लिस्टिंग करेंगे उसमें। Which of the following is incorrect, ये देखिए क्वेश्चन एलॉइंग से है, क्वेश्चन एलॉइंग से है। तो ये जो क्वेश्चन है ये पूछा है एलॉय की प्रॉपर्टीज से, किस तरह की प्रॉपर्टीज में चेंजेस आएंगे एलॉइंग के बाद। ये क्वेश्चन जो है वेट ऑफ आयरन से पूछ रहा है कि जो कोरोजन हमारा एक टॉपिक होता है, सब टॉपिक होता है मेटल में, इस कोरोजन से रिलेटेड है कि जो रस्टिंग होती है आयरन की उससे क्या फिजिकल इफेक्ट पड़ता है और उसके वेट पे क्या इफेक्ट पड़ता है। तो ये कंसेप्ट भी हम लोग देखेंगे। सेम रस्टिंग ऑफ आयरन जो है ये भी इसका मूल टॉपिक है बीपीएससी केमिस्ट्री का, इसको भी आप नोट करिए। ये भी जो है हमारा कोरोजन से रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन पूछा है कि the purest form of iron, यहाँ देखिए ये क्वेश्चन जो है ओर से पूछ रहा है कि आयरन का ओर कौन सा है। अगला question which is known as white metal, ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन है, ये एक फैक्चुअल क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो आप कंसेप्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से सॉल्व नहीं कर सकते, मतलब अगर आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो स्किप करिए या फिर तुक्का मारिए उसमें। अगला question, which of the following is with respect to noble metals. Noble metals की क्या खासियत होती है, नोबल मेटल्स क्या होते हैं, इसको हम लोग देखेंगे। और ये जो क्वेश्चन है ये कंसेप्चुअल है, ये थोड़ा कंसेप्चुअल है। हैवीएस्ट मेटल, ये भी देखिए जो है फैक्चुअल इन नेचर है, फैक्चुअल इन नेचर है, इसकी भी चर्चा हम अपने क्लास में करेंगे। The heavier metal, same question is being repeated, identify the metal which is non toxic in nature. हमारे मेटल के चैप्टर में एक सब टॉपिक होता है टॉक्सिसिटी, जिसके बेसिस पे हम मेटल्स की क्लासिफिकेशन करते हैं। उस टॉक्सिसिटी में हम देखेंगे कौन कौन से तीन चार मेटल ऐसे हैं जो टॉक्सिक इन नेचर हैं और जो आदमी के, जो आ, लोगों के हेल्थ पे इफेक्ट या नेगेटिव इफेक्ट दे सकते हैं। Most important ore of aluminium, ये जो क्वेश्चन है ये ओर से पूछ रहे हैं। केमिकल फार्मूला फॉर सफायर, इस पे भी हम बात करेंगे कि सफ़ायर क्या होता है, सफ़ायर और रूबी में क्या डिफरेंस है, दोनों की कलर क्या होता है, दोनों का फार्मूला क्या होता है। और ये काफ़ी इजी क्वेश्चन हम मानेंगे जब हम पढ़ लेंगे उसके बाद। Which of the following has a highest melting point, highest melting point की बात कर रहा है तो मेटल के जो जो भी फैक्चुअल इन नेचर हैं, जैसे हेवीएस्ट कौन सा है, लाइटेस्ट कौन सा है, कौन सा लिक्विड फॉर्म में रहता है, उसके बाद हाईएस्ट मेल्टिंग पॉइंट किसका है, एंड ऑल that हम लोग इस लेक्चर में देखेंगे। Which of the following is not a type of element, ये काफ़ी केमिस्ट्री का जनरल सवाल है जिसमें किसी पर्टिकुलर एरिया के इंफॉर्मेशन की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका केमिस्ट्री का ओवरऑल कंसेप्ट भी बना हुआ तो इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, इसको भी हम देखेंगे। Which of the is the most reactive metal, ये क्वेश्चन जो है आपको लग रहा होगा factual, but this is not factual, I would say this is conceptual in nature, क्योंकि ये टॉपिक आपका रिलेट कर रहा है रिएक्टिविटी सीरीज से। जो रिएक्टिविटी सीरीज का एक सब टॉपिक है केमिस्ट्री में, उससे ये क्वेश्चन रिएक्ट डायरेक्टली आस्क्ड है। Silver, iron and copper are reactive in nature, which of the following is correct. ठीक है, तो ये सजाने बोल रहा है। ये क्वेश्चन भी देखिए रिएक्टिविटी सीरीज से है। हम एक बार रिएक्टिविटी सीरीज को देखेंगे, उसमें इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स को, जो इंपॉर्टेंट मेटल्स हैं हमारे, उनको प्लेस करके देखेंगे और रिएक्टिविटी सीरीज की खासियत क्या है, उसके सिग्निफिकेंस क्या है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में किस तरह से पार्टिसिपेट करते हैं, उसको भी हम एक बार ओवरव्यू करेंगे। उसके बाद से जो है ये नॉन मेटल का क्वेश्चन है, इसको हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आज जो है हम कंप्लीट मेटल वाला पोर्शन कवर करते हैं। तो आप बेसिकली जो देखिए क्वेश्चन का ओरिएंटेशन कैसा है, क्वेश्चन का ओरिएंटेशन अगर आप समझेंगे इसमें तो either they are directly asking question from alloy, either they are directly asking formula based questions, ठीक है, या फिर they have been asking the questions related to some properties, some properties. लेकिन हम क्या करेंगे, इससे एक स्टेप आगे बढ़ेंगे। एक स्टेप कैसे आगे बढ़ेंगे, तो इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज को देखेंगे।
केमिकल प्रॉपर्टीज़ को भी देखेंगे, इसलिए क्योंकि ये सब क्वेश्चन जो है ये पूछे जा चुके हैं। तो अब हमको एक स्टेप आगे बढ़ना पड़ेगा कि हम उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ को अगर हम जान लेते हैं तो we will be able to attempt those questions as well जो कि किसी भी मटेरियल में आपको इजीली अवेलेबल नहीं रहता है और आपका एक हल्का सा ओवरव्यू रहेगा तो आप उन सवाल को अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो now we will start our lecture. आपको एलिमेंट के बारे में पता होगा, एलिमेंट क्या होते हैं? एलिमेंट जो हमारे एटमॉस्फेयर में एग्जिस्ट करते हैं, जो किस तरह से बने होते हैं, जो एटम से बने हुए होते हैं। तो एटम्स से बने हुए होते हैं एलिमेंट्स, तो उनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ भी होती हैं, राइट? उनकी कुछ प्रॉपर्टीज़ भी होती होंगी। तो उन प्रॉपर्टीज़ को हम कुछ बेसिस पे, कुछ कैटेगरीज पे डिवीज़न करते हैं, कुछ ऐसा बेसिस लेते हैं जिसके बेसिस पे हम इन एलिमेंट्स को कैरेक्टराइज किए कर सकें। तो जो एलिमेंट है उसको हम बेसिकली कैरेक्टराइज करते हैं आइदर उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ पे, आइदर उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ पे। तो जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ है और जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हैं वो एक एलिमेंट के करस्पॉन्डिंग है जिसके बेसिस पे हम उनका कैटेगराइजेशन करते हैं। और अगर आपने पीरियोडिक टेबल का नाम सुना होगा तो पीरियोडिक टेबल में जो हम एलिमेंट को सजाते हैं वो इन्हीं कैरेक्टर्स के बेस पे सजाते हैं। तो जो फिजिकल प्रॉपर्टी होगी वो क्या होता है, उसमें रंग रूप वेशभूषा उस हिसाब से हम कैरेक्टराइज करते हैं कि उसका फिजिकली कैरेक्टर कैसा है। लेकिन केमिकल में जो है, केमिकल नेचर में, केमिकल कैरेक्टरिस्टिक में हम देखते हैं कि उसका दूसरे मेटल्स के साथ रिएक्शन कैसा होता है। अगर हम एसिड के साथ रिएक्शन कर रहे हैं तो वो रिएक्शन कैसा होता है। वो सिंपल हम उसके फिजिकल रंग रूप वेशभूषा पे नहीं जाते हैं, बल्कि उनकी इनहेरेंट प्रॉपर्टीज़ जो हैं जिसके कारण वो ऐसी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ कभी कभार शो करती हैं, हम उनकी चर्चा करेंगे इसमें। दोस्तों जब आप पीरियोडिक टेबल देखते हैं तो आप देखेंगे कि उसमें एक मेजर क्लासिफिकेशन होता है मेटल्स का और नॉन मेटल्स का, मेटल्स का और नॉन मेटल्स का। ऐसी कौन सी कैरेक्टरिस्टिक है, ऐसी कौन सी कैटेगराइजेशन है जिसके बेसिस पे हम मेटल और नॉन मेटल में एलिमेंट्स को डिवाइड करते हैं। तो ये जानना हमारे लिए ज़रूरी है, तभी हम मेटल और नॉन मेटल के अदर प्रॉपर्टीज़ के बारे में और भी जानकारी ले सकते हैं। तो आप केमिस्ट्री का एक बेसिक फंडामेंटल, बेसिक फंडा जानते होंगे कि क्या होता है, इसमें एक एटम होता है, एटम के अंदर क्या होता है, न्यूक्लियस होता है। एटम के चारों तरफ क्या घूमते हैं, सॉरी न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या घूमते हैं, ये जो घूमते हैं इनको इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। इसके न्यूक्लियस में क्या क्या चीज़ होता है, प्रोटॉन होता है और न्यूट्रॉन होता है। तो ये जो हमारा एटम है ये क्या होता है, ये होता है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल। कभी-कभी क्या होता है कि इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कुछ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जिनको हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। जिनको हम क्या बोलते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। मतलब इनके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको हम क्या बोलेंगे, वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो केमिस्ट्री में या कहें तो पूरे यूनिवर्स में हर आदमी की क्या ज़रूरत होती है? आप तैयारी कर रहे हैं किसके लिए? आप अपनी लाइफ में, अपनी करियर में एक स्टेबिलिटी चाह रहे हैं, आप अपनी स्टेबिलिटी चाह रहे हैं। आपके लाइफ में जो वॉइड्स बने हैं, किस किस चीज़ के वॉइड्स बने हैं, बन वॉइस वॉइड्स जो बने हैं मतलब जगह जो बना है वो अच्छे जॉब का, मतलब सेटिस्फाइंग जॉब का। कई लोग क्योंकि आप में जॉब भी कर रहे हैं और तैयारी भी कर रहे हैं, तो ऐसी जॉब मिले जो सेटिस्फाइंग हो, इतना पैसा हो कि हम खुशी से रह सकें, हमारे जो भी ड्रीम्स हैं, हमारे जो एस्पिरेशंस हैं, उसको हम इन पैसे से फुलफिल कर सकें। जब आपको ये सब मिल जाता है तो आप क्या कर, आप, आपको क्या लगता है या आपके अंदर कैसी फीलिंग आती है कि आप स्टेबल हो चुके हैं। कुछ लोगों को इसी में क्या होता है कि शादी की फरमाइश रहती है कि वो एक बार शादी हो जाएगी उनकी तो वो स्टेबल हो जाएंगे। तो सबके अपने अपने एस्पिरेशंस होते हैं, इंडिविजुअल एस्पिरेशंस होते हैं स्टेबिलिटी के। तो उसी तरह से अगर केमिस्ट्री की दुनिया में हम बात करें तो यहां भी जो है ना ऑक्टेट कंप्लीट करने की होड़ रहती है, ऑक्टेट कंप्लीट करने की। जैसे ही कोई एलिमेंट ऑक्टेट कंप्लीट करेगा, चाहे वो शेयरिंग से करे या चाहे वो ट्रांसफर से करे, तो आप पूछेंगे शेयरिंग या ट्रांसफर क्या है? तो कुछ देर पहले हमने बात की थी कि अगर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन यानी कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन में, वैलेंस ऑर्बिट में कुछ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, चाहे वो दो हों चाहे वो छह हों, कितने भी हो सकते हैं depending on the type of metal, depending on their atomic number. तो अगर उसके पास समझिए कि दो इलेक्ट्रॉन है, किसी के पास छह इलेक्ट्रॉन है, तो ये दो इलेक्ट्रॉन वाला चाहेगा कि हम लूज करके मेरा पहला जो अंदर का जो ऑक्टेट कंप्लीट है इसको कंप्लीट किया जाए, या फिर छह वाला क्या सोचेगा कि हमारे पास तो छह है, हम किसी से दो मांग के अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लेते हैं। तो इनका जो ऑक्टेट कंप्लीट करने का तरीका होता है, आप चाहे वो शेयर कर लेते हैं कि भाई देखो दो तुम्हारे पास है, छह हमारे पास है, तुम एक काम करो तुम हमारा भी ले लो, हम तुम्हारा भी ले लेते हैं, तो दोनों आदमी खुश हो जाएंगे, दोनों आदमी स्टेबल हो जाएंगे। तो इसी तरह से क्या होता है कि जो मेटल्स होते हैं, मेटल्स होते हैं, इनका जो कैरेक्टरिस्टिक होता है, इनका जो नेचर ऐसा होता है कि इनके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में इतने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं कि ये लूज कर पाते हैं। इसको आप इस एनालॉजी से समझ सकते हैं कि सपोज एक आदमी है, उसको बोला गया है कि तुम जीत जाओगे किसी गेम में अगर तुम्हारे पास या तो जीरो इलेक्ट्रॉन रहेंगे या तो छह इलेक्ट्रॉन रहेंगे या छह बॉल रहेंगे, या तो तुम्हारे पास जीरो बॉल रहेंगे या तो छह बॉल रहेंगे, तब तुम जाके समझ तो समझा जाएगा कि तुम क्या है, जीत गए। तो एक ऐसा इंस्टेंट आता है गेम का जब इस आदमी के पास क्या है, एक टाइम पे चार इलेक्ट्रॉन रहता है, चार बॉल रहता है। तो ये देखेगा कि हमको दो बॉल लेने में जो एनर्जी खर्च करनी पड़ेगी वो चार बॉल को लूज करने से कम है, इसके लिए हमको फायदा किसमें है कि दो बॉल हमको मिल जाए तो हम छह हो जाएगा, हम जीत जाएंगे।
दूसरा बंदा है, उसके पास क्या है, उसके पास दो बॉल है अभी। वो सोचेगा अरे भाई साहब मेरे पास तो दो बॉल है, अभी हमको मांगना है अगर तो हमको चार बॉल मांगना पड़ेगा ताकि मेरे पास छह बॉल हो और हम जीत पाएं। क्यों ना हम मेरे पास जो दो बॉल है इसको ही हम लूज कर दें और जैसे ही हमारे पास जीरो बॉल होगा तो हम जीत जाएंगे। तो ये क्या करता है, ये लूज कर देता है। अगर ये लूज करता है तो इसको हम क्या बोलेंगे, ये दानवीर हो गया ना, ये दान कर दिया अपना इलेक्ट्रॉन। तो यही दानवीर वाली कैरेक्टरिस्टिक हमारे मेटल्स में भी होती है। मेटल्स क्या करते हैं, उनके आउटर मोस्ट में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, उनके आउटर मोस्ट में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनको वो लूज करने की कैरेक्टरिस्टिक रखते हैं। उनको वो लूज करते हैं ताकि उनका जो ऑक्टेट है वो कंप्लीट हो सके। तो जब लूज करेंगे इलेक्ट्रॉन को, तो आप समझिए इससे पहले हमने डिस्कस किया था कि कोई एटम जो होता है वो क्या होता है, न्यूट्रल होता है, उस पर कोई चार्ज नहीं होता है। इसमें दो चार्ज तरह के चार्जेस होते हैं, एक पॉजिटिव चार्ज, एक नेगेटिव चार्ज। पॉजिटिव चार्ज होता है किसका, प्रोटॉन का। नेगेटिव चार्ज होता है इलेक्ट्रॉन का। अब बताइए मेरे दोस्त, न्यूट्रॉन पे कैसा चार्ज होता है, ये आप कमेंट करिएगा। आप अपने जवाब कमेंट में देते नहीं हैं तो प्लीज़ इसका जवाब दीजिएगा कि न्यूट्रॉन पे कौन कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव या नेगेटिव। तो चलिए, हम देख रहे थे कि एटम में प्रोटॉन भी है और इलेक्ट्रॉन भी है। प्रोटॉन का चार्ज पॉजिटिव है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव है। मेटल की प्रॉपर्टी क्या है कि इलेक्ट्रॉन को लूज करेंगे, इलेक्ट्रॉन लूज करेंगे मतलब जो नेगेटिव चार्जेस हैं उनको लूज करेंगे। अगर नेगेटिव चार्जेस को लूज करते हैं तो सपोज पांच पॉजिटिव था और पांच नेगेटिव था, दो नेगेटिव लूज कर दिया तो यहाँ पे पांच पॉजिटिव हो गया, तीन नेगेटिव हो बच गया इसके पास। तो सिर्फ तीन नेगेटिव जो है तीन पॉजिटिव को न्यूट्रलाइज कर पा रहा है, बाकी जो एक्स्ट्रा दो पॉजिटिव तो बच जा रहा है। तो मेटल पे कौन सा चार्ज हो जाएगा ओवरऑल, वो हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज। तो जैसे ही मेटल पे पॉजिटिव चार्ज होता है तो हम इसका एक सर्टेन नाम देते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम, इसको केमिस्ट्री की दुनिया में हम एक अलग नाम से जानते हैं। जो लूज करते हैं, जो पॉजिटिव चार्ज रखने का इंटरेस्ट रखते हैं, उसको हम बोलते हैं कैटायंस, याद रखिएगा। तो जो मेटल है, मेटल की प्रॉपर्टी होती है कि वो क्या बनाते हैं, वो बनाते हैं कैटायंस। अब अगर मेटल्स ने कैटायन बना लिया तो इसका एग्जाम्पल हम समझते हैं, जैसे सोडियम देखिए, सोडियम के आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन में, out sorry outer most orbit में एक इलेक्ट्रॉन होता है। वो क्या करता है, वो एक इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है। जैसे ही ये लूज करेगा तो इसके ऊपर कौन कितना चार्ज आ जाएगा पॉजिटिव का, इसके ऊपर पॉजिटिव का एक चार्ज आ जाएगा, तो इसको हम बोलेंगे Na plus. तो Na plus जो है इसको हम नोमेनक्लेचर, इसका हम नाम रखते हैं, हम हर चीज़ का नाम रखते हैं, बच्चे का नाम रखते हैं, तो इसका नाम रखेंगे, इसका क्या नाम रखेंगे, ये सोडियम कैटायन है, या this is the cation of sodium element. ठीक है, तो इस तरह से जो है मेटल क्या करते हैं, अपना कैटायन बनाते हैं, पॉजिटिव चार्ज बनाते हैं। तो हम याद रखेंगे कि मेटल की जो प्रॉपर्टी होती है वो इलेक्ट्रॉन लूज करने की होती है, गेन करने की नहीं होती है। तो अब हमको देखना होगा कि मेटल जो लूज करेंगे इलेक्ट्रॉन्स, लूज करेंगे इलेक्ट्रॉन्स, तो किसको देंगे? ये हवा में तो नहीं देंगे ना, ये क्या करेंगे, किसी को तो देंगे। जो लूज इलेक्ट्रॉन्स करेंगे वो किसको करेंगे, वो नॉन मेटल्स को करेंगे, क्योंकि नॉन मेटल्स की आदत क्या होती है, इनको आदत होती है दान लेने की। They are the recipients, they are the recipients. ये जो हैं नॉन मेटल्स, वो हमेशा ये इंटरेस्ट रखते हैं कि हमको कोई आके दे दे, हम गेन नहीं करना, हम लूज नहीं करना चाहते हैं। हमारे पास बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, क्योंकि इनके आउटर मोस्ट में अगर आप देखेंगे तो पाँच छः सात इलेक्ट्रॉन हैं, तो इतने को लूज करना और तीन दो एक इलेक्ट्रॉन को गेन करना ज़्यादा इजी है इससे। तो ये क्या करते हैं नॉन मेटल्स, ये गेन करने की टेंडेंसी रखते हैं। तो नॉन मेटल्स जो है इलेक्ट्रॉन्स गेन करेंगे, ठीक है, तो so they are called the recipient. तो क्यों गेन करना चाहते हैं, ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए। जब गेन करेंगे तो इन पे कौन सा चार्ज लगेगा, इन पे आ जाएगा नेगेटिव चार्ज। तो अब याद रखिए कि लेना जो है वो बुरा है इसलिए वो नेगेटिव होता है, देना जो अच्छा है इसलिए पॉजिटिव होता है। इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं। तो अगर नेगेटिव चार्ज हुआ तो किस तरह का आयंस बनाएंगे, उस तरह के आयंस को क्या बोलेंगे, उस तरह के आयंस को हम बोलेंगे एनायंस। एनायंस ऐसे आयंस होते हैं जो अपना नेगेटिव चार्ज बनाते हैं इलेक्ट्रॉन गेन करने के बाद। चूंकि उनके पास इलेक्ट्रॉन की अधिकता हो जाती है इसलिए उन पे चार्ज आ जाता है ओवरऑल नेगेटिव, क्योंकि वो गेन करते हैं, वो दान लेते हैं, इसलिए वो होता है नेगेटिव इन नेचर, इसलिए क्या हो जाता है उनका चार्ज नेगेटिव हो जाता है। और इस तरह के एलिमेंट्स को हम लोग क्या बोलते हैं, इनकी कैटेगराइजेशन हम करते हैं नॉन मेटल से। तो हमने ये समझ लिया कि जो नॉन मेटल्स होते हैं वो क्या होते हैं, लेना पसंद करते हैं, रिसीव करना पसंद करते हैं। लेकिन जो मेटल्स होते हैं वो क्या होते हैं, मेटल्स जो होते हैं वो होते हैं दानवीर। दानवीर होते हैं तो कौन सा चार्ज आएगा, ये तो पॉजिटिव नेचर है तो पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। जो लेने वाली प्रवृत्ति है वो हो जाएगा नेगेटिव इन कैरेक्टर, अगर नेगेटिव इन कैरेक्टर है तो हो जाएंगे नॉन मेटल्स। आप होप याद रखेंगे इसको। और कैटायन एनायन तो हमने पढ़ ही लिया है। तो अब कुछ एग्जाम्पल्स हम देखेंगे, जो एग्जाम्पल्स कौन से हैं मेटल्स के, नॉन मेटल्स के। मेटल्स के तो हमने देख लिए थे कि सोडियम सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है। तो सोडियम की एफिनिटी सबसे ज़्यादा किसके साथ होती है, आप जो नमक खाते हैं उसमें एन ए सी एल होता है, उस एन ए सी एल में सोडियम जो है किसके साथ कंपाउंड बना रहा है, क्लोरीन के साथ कंपाउंड बना रहा है। क्लोरीन को अगर हम इस कैटेगरी में रखते हैं तो सी एल माइनस होता है और एन ए प्लस होता है। अब देखिए सोडियम जो है पॉजिटिव चार्ज बनाया, क्लोरीन जो है नेगेटिव चार्ज से क्या बनाया, एनायन बनाया। सोडियम जो है पॉजिटिव चार्ज से क्या बनाया, केटायन बनाया। तो यही हम लोग इसमें समझना चाह रहे थे। Now we will move ahead.
अब जब हम मेटल की बात करें, स्पेसिफिकली मेटल्स की बात करें, तो आप मेटल्स को सुनते ही आपके दिमाग में क्या याद आता है? आपको याद आता होगा आयरन, आपको याद आता होगा कॉपर, आपको याद आता होगा aluminium, magnesium, sodium, lead, zinc etcetera. तो इन सब चीज़ों में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ आप हमको बताएंगे जो कि उनके प्रॉपर्टीज़ को काफ़ी निखार के सामने लाता है। आप जैसे पढ़ाई कर रहे हो, किचन में कोई एक बर्तन गिर गया तो एक आवाज़ होती है, अलग सी आवाज़ होती है। तो उसके गिरने से, बर्तन के गिरने से आप ये ज़रूर बता सकते हैं कि वो बर्तन गिरा है या फिर कोई लकड़ी का टुकड़ा गिरा है। तो जो बर्तन गिरने से जो एक अलग तरह की आवाज़ आती है उसको हम क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं सोनोरोसिटी। सोनोरोसिटी एक अलग तरह की खनक होती है उसमें, जो कि एक सुन नेचर है, जो फिजिकल प्रॉपर्टी है मेटल का, और वो फिजिकल प्रॉपर्टी है सोनोरस इन नेचर। तो क्या सिर्फ सोनोरस इन नेचर ही होता है? लुक वाइज अगर आप देखें तो क्या होता है, बर्तन आपके चमकते हैं। कोई भी कॉपर आप लेंगे, जो नया कॉपर है जिस पे ऑक्साइड नहीं है, जस्ट उससे लेयर रिमूव हुआ है ऑक्साइड का, अगर आप उसको हाथ में लेंगे वो चमक उसमें आया रहेगा। तो एक मेटालिक लस्चर होता है इसमें, एक मेटालिक लस्चर होता है इसमें। इसकी जो हार्डनेस है, हार्डनेस इसकी पिकुलियर प्रॉपर्टी होती है। किसकी? मेटल की। वो एक तरह का हार्ड होता है, ऐसा हार्ड होता है कि आप हथौड़ा मारेंगे तो टूटेगा नहीं, वो वाला हार्डनेस उसमें होता है। आप कोयला में हथौड़ा मारिए तो क्या होगा, वो बिखर जाएगा, टूट जाएगा, टुकड़ों टुकड़ों में आ जाएगा। मिट्टी का, अगर मिट्टी का कोई टुकड़ा है, हार्ड मिट्टी का, काली मिट्टी का, उस पर आप हथौड़ा मारिए क्या होगा, वो जो है ना भुरभुरा के एकदम पतला पतला हो जाएगा। आप लोहे पे हथौड़ा मारिए वो नहीं टूटेगा। तो वो जो उसका हार्डनेस है वो भी एक पिकुलियर तरह का हार्डनेस है जो कि डिफरेंट होता है नॉन मेटल से। सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी जो होती है मेटल की, जिसके कारण इसकी यूजेस बहुत ज़्यादा और बहुत ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में होती है, वो इसकी प्रॉपर्टी होती है मेलिएबिलिटी एंड डक्टिलिटी। मेलिएबिलिटी वो प्रॉपर्टी होती है जिससे आप शीट बनाते हैं। आप शीट का समझिए कि एक लोहे का इतना छोटा सा टुकड़ा है, समझिए ये 10 किलो का टुकड़ा होगा, हाईली डेंस मेटल होगा। इसको पीट पीट के पीट पीट के क्या बनाते हैं, जिसको हम हिंदी में चदरा बोलते हैं। क्या होता है, शीट होता है, मेटलिक शीट होता है। ट्रंक बनाते हैं, अलमीरा बनाते हैं, या मेटलिक अगर वॉल बनाना है तो वो बनाते हैं। तो किससे एक शीट बनता है। वो शीट एक टुकड़े से जो शीट को ढालने की प्रवृत्ति है, जो प्रॉपर्टी है, जिसके कारण ये इससे इसमें तब्दील हो जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं मेलिएबिलिटी।
वहीं दूसरी प्रॉपर्टी है डक्टिलिटी। डक्टिलिटी क्या होता है कि आप जब जाते हैं सुनार के पास तो उसको बोलते हैं कि हमारे पास जो गहना है इसको आप दूसरे गहना में एक्सचेंज कर लीजिए या इसको दूसरे गहना में बना दीजिए, तो आपसे कुछ मेकिंग चार्ज लेगा, बीस परसेंट का मेकिंग चार्ज लेगा। वो क्या करेगा, ठीक है आपने जो गोल्ड दिया है मुझे उसको मैं दूसरे तरीके से ढाल दूंगा, एक नया डिजाइन बना दूंगा उसका। तो वो जो प्रॉपर्टी है जिसके कारण वो गोल्ड को अलग-अलग डिजाइन में चेंज कर पा रहा है, वो प्रॉपर्टी कहलाती है डक्टिलिटी। अब जब गोल्ड की बात हो रही है तो आप एक चीज याद रखिएगा कि जो गोल्ड है that is most ductile, that is most ductile metal. आप इसका अंदाजा इस चीज से लगा सकते हैं कि जो एक ग्राम गोल्ड है, एक ग्राम गोल्ड से दो किलोमीटर का जो गोल्ड का वायर है वो आप बना सकते हैं। एक ग्राम गोल्ड से दो किलोमीटर गोल्ड का वायर आप खींच सकते हैं। ये प्रॉपर्टी होती है गोल्ड की, जो किसको हम क्या बोलते हैं, डक्टिलिटी बोलते हैं। तो I hope कि मेलिएबिलिटी एंड डक्टिलिटी आपको समझ में आ गई। इसी कारण से जो मेलिएबिलिटी एंड डक्टिलिटी है, इस कारण से आप देखेंगे कि आयरन का यूसेज काफ़ी ज़्यादा होता है, किसी भी मेटल का यूज़ काफ़ी ज़्यादा होता है, चाहे मेटल एल्यूमिनियम हो चाहे आयरन हो। इसका यूज़ अगर देखेंगे तो ब्रिजेस बनाने में, कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग जो बनती है, कोई भी बिल्डिंग बनती है, आप देखेंगे लोहे का छड़ उसमें लगाते हैं। आप देखिएगा कोई भी एरोप्लेन बना, एरोप्लेन की बॉडी जो है वो एक लाइट मेटल से बनी होती है, वो लाइट मेटल एल्यूमिनियम का बना होता है, एल्यूमिनियम के एक एलॉय से बना हुआ होता है। वो लाइट मेटल जो है वो उसको स्ट्रेंथ प्रदान करता है, इसके साथ उसको लाइट वेट देता है। तो हम मेटल का यूज़ जो है मेलिएबिलिटी एंड डक्टिलिटी के कारण काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव यूज़ इसका कर पाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे उपयोगी कैरेक्टरिस्टिक जो होता है मेटल का वो ये होता है कि they are, they are very good conductors of heat and electricity. इसका मतलब ये है कि अभी जो आप अपने टैबलेट, मोबाइल, कंप्यूटर पे जो ये लेक्चर देख रहे हैं, तो ये तभी आप देख पा रहे हैं जब आपके घर बिजली आई है। वो बिजली कैसे आती है? बिजली आती है एल्युमिनियम की तारों से, हाई वोल्टेज को, हाई जो लेवल ऑफ वोल्टेज है उससे करंट को ट्रांसफॉर्म किया जाता है ग्रिड में। ग्रिड से आपके घर में एल्युमिनियम के जो तार रोड पे लगाए जाते हैं पोल पे, उससे आपके घर में लाया जाता है कॉपर वायर से, और उस कॉपर वायर को फिर फर्दर डिवाइड करके आपके चार्जर के थ्रू आपके डिवाइस में डाला जाता है ताकि आपका डिवाइस चार्ज हो सके। उसमें जो यूज़ हो रहा है एलिमेंट वो क्या है? That is also a metal. तो मेटल की जो प्रॉपर्टी होती है high conductor of electricity and high conductor of heat, इसके लिए क्या है कि हम इसकी, इसकी जो यूसेज है इसका और भी ज़्यादा डाइवर्स हो जाता है और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो अब अगर हम इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ देख रहे हैं, जब हीट की बात कर रहे हैं तो हम इसमें यह भी जान लें कि वो which element is the best conductor of heat. तो बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट को जो हम बोलेंगे तो silver is the best conductor of heat. कभी-कभी हम इसके साथ कॉपर भी इंक्लूड कर लेते हैं। तो अगर हम पुअर कंडक्टर ऑफ हीट की बात करें, जो पुअर कंडक्टर ऑफ हीट कौन सा एलिमेंट होता है, तो होता है लेड एंड मरकरी। लेड और मरकरी जो होता है that is poor conductor of heat and electricity. Sorry, हम इसमें सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी की बात करेंगे कि जो लेड और मरकरी है that is poor conductor of electricity and silver and copper are the very good conductors of electricity. ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं हम नॉन मेटल्स पे। जब नॉन मेटल की हम बात करते हैं तो आपको कुछ एग्जाम्पल्स भी लेना ज़रूरी है ये समझने के लिए कि नॉन मेटल्स कौन-कौन होते हैं। नॉन मेटल्स सबसे ज़्यादा प्रिवलेंट जो होता है वो है कार्बन। कार्बन किस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है? वो चाहे कोल में एग्जिस्ट करे या चाहे ग्रेफाइट के फॉर्म में एग्जिस्ट करे। इसके साथ साथ और कौन से हो सकते हैं? ये हो सकते हैं, सॉरी, ये जो नॉन मेटल्स हो सकते हैं, और भी हम नॉन मेटल्स की चर्चा करें तो हो सकते हैं सल्फर, आयोडीन, सबसे इंपॉर्टेंट जो हम सांस लेते हैं that is oxygen, hydrogen, ये सब जो है वो नॉन मेटल की कैटेगरी में आते हैं। These are called non metals. अब नॉन मेटल्स जो हैं इनकी भी तो कुछ खासियत होती होगी जिनके कारण हम इनको पढ़ते हैं। तो नॉन मेटल्स जो होते हैं वो जनरली जो है सॉलिड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं या गैसेस में एग्जिस्ट करते हैं। सिर्फ एक एलिमेंट है जो है ब्रोमीन। ब्रोमीन जो कि लिक्विड स्टेट में होता है, इसके अपार्ट नॉन मेटल्स सिर्फ और सिर्फ सॉलिड और गैसेस में ही एग्जिस्ट करते हैं। कहने का मतलब कि जो नॉन मेटल्स होते हैं अगर उनके एग्जिस्टेंस की बात करें तो they exist only in solid और गैसेस फॉर्मेट। सिर्फ ब्रोमीन ही ऐसा नॉन मेटल है जो लिक्विड फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। तो अब आप बोलेंगे कि बाकी सारी प्रॉपर्टीज भी आप बताइए, क्या वो मेटल से सिमिलर है? तो हम बोलेंगे a big no, because they are different. दोनों का नेचर जो है वो डिफरेंट होता है, फिजिकल प्रॉपर्टीज भी डिफरेंट होती है। तो इन प्रॉपर्टीज को हम आज जरूर पढ़ेंगे। इससे पहले हम देखते हैं कुछ फैक्ट्स, और ऐसे फैक्ट्स जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, एक लाइन में पूछ देता है तो आप उसमें फंस जाते हैं। आप याद रखिए कि ऑल मेटल्स, सारे मेटल्स एक्सेप्ट कौन सा? मरकरी, एक्सेप्ट मरकरी, सारे मेटल्स जो होते हैं किस फॉर्म में होते हैं? सॉलिड फॉर्म में होते हैं। कहाँ? रूम टेम्परेचर पे। अब ऐसा नहीं कि आप 1100 डिग्री लगा दीजिए और बोलिए कि सर वो तो सॉलिड थोड़ी है।
तो all metals which are existing at room temperature they are solid except mercury. Mercury सिर्फ ऐसा सॉलिड है जो लिक्विड फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, ये लिक्विड फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। दूसरा फैक्ट अगर हम देखें तो गैलियम एंड सीजियम, गैलियम और सीजियम ऐसे मेटल्स होते हैं जिनको हथेली पर रखते ही वो मेल्ट हो जाते हैं। ये सिर्फ, ये दोनों ही सिर्फ ऐसे मेटल्स हैं जो रूम टेम्परेचर पे ही, रूम टेम्परेचर पे ही मेल्ट हो जाते हैं। तो गैलियम एंड सीजियम को छोड़ के बाकी सारे मेटल्स का जो मेल्टिंग पॉइंट है काफ़ी ज़्यादा होता है, but gallium and caesium is having very less melting point. तीसरी, तीसरी प्रॉपर्टी जो हमने देखी थी लस्चर की, लस्चर की मतलब क्या, वो चमकता है। तो चमकने में अगर देखें तो आयोडीन, आयोडीन एक ऐसा नॉन मेटल है, आयोडीन एक ऐसा नॉन मेटल है जो नॉन मेटल होने के बाद भी ये लस्चरस होता है, चमकदार होता है। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आयोडीन एक ऐसा नॉन मेटल है जो लस्चरस होता है, किसकी तरह, मेटल की तरह, क्योंकि लस्चरस जो हमने देखी थी वो मेटल की अपनी प्रॉपर्टी थी, लेकिन जो लस्चरस है वो आयोडीन की भी प्रॉपर्टी होती है जो कि एक नॉन मेटल है। अगला कैरेक्टरिस्टिक एक देखें, इंपॉर्टेंट फैक्ट अगर देखें तो कार्बन एक ऐसा नॉन मेटल है, कार्बन एक ऐसा नॉन मेटल है जो डिफरेंट, जो डिफरेंट फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, जैसे ग्रेफाइट, जैसे डायमंड। और इस तरह का नेचर जिससे डिफरेंट फॉर्म्स में एग्जिस्ट कर पाता है उसको हम बोलते हैं एलोट्रोप्स। ये जो एलोट्रोपी नेचर है कार्बन का, ये क्या होता है, इसका एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक होता है कि जो होता है ये high melting and boiling point जो कार्बन का है, और कार्बन के जो डिफरेंट फॉर्म्स हैं उनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट जो काफ़ी हाई होता है। और इसके कारण जो है ये मेटल से कभी-कभी आपको कंफ्यूजन होगा कि हमने ये पढ़ा कि मेटल की मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट जो होती है काफ़ी हाई होती है, लेकिन हम यहाँ ये भी देखेंगे कि कार्बन एक ऐसा नॉन मेटल है जो डिफरेंट फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, लेकिन उसकी मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट काफ़ी ज़्यादा होती है। और इसमें एक और कैरेक्टरिस्टिक हम देखेंगे कि एक ऐसा नॉन मेटल है ग्रेफाइट, जो एक तरह का कार्बन है, जो कि एक बहुत अच्छा गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। Graphite is a very good conductor of electricity. तो हम ये इन चार पांच कैरेक्टरिस्टिक से ये समझ पाए कि सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टी को देख के आप ये नहीं बता सकते कि कौन सा मेटल है कौन सा नॉन मेटल है, क्योंकि उसमें कुछ एक्सेप्शंस हो सकते हैं। हाँ, एक कैरेक्टरिस्टिक और इंपॉर्टेंट है इसमें जो कि पूछा जा, जा सकता है। कुछ मेटल्स ऐसे होते हैं जैसे सोडियम, जैसे पोटासियम, जैसे लिथियम, ये क्या है? ये काफ़ी सॉफ्ट इन नेचर होते हैं। इतने सॉफ्ट होते हैं कि नाइफ से, चाकू से आप इनको कट कर सकते हैं। चाकू से क्या है, आप इनको कट कर सकते हैं। और इनका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है, इनका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो काफ़ी कम है। तो अब आप समझ गए कि हमने जो स्टार्टिंग में कुछ कुछ प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि इनका हार्डनेस ज़्यादा होता है, हार्डनेस ज़्यादा होता है तो कैसे नाइफ से हम काट दिए। हमने पढ़ा था कि इनका मेल्टिंग और जो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है बहुत ज़्यादा होता है, तो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है तो हमने ऑलरेडी दो एलिमेंट को पढ़ा है जो काफ़ी कम टेम्परेचर पे ही मेल्ट कर जाते हैं। उसके बाद सोडियम पोटासियम आप देखिए ये क्या होता है, एकदम एक्सप्लोसिव हो जाता है जैसे ही आप केरोसिन से बाहर निकालेंगे। तो these are some exceptions which are existing in metals and non metals, जहाँ से क्वेश्चन एकदम से अराइज करने की कैपेबिलिटी होती है। अब हमने देखा, हमने ये समझा फिजिकल प्रॉपर्टी को देख के कि physical property can not be the sole criteria to identify whether element is a metal और नॉन मेटल। तो अब हम क्या करें, हम क्या करेंगे अब कि हम उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ को समझेंगे, हम उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ पे थोड़ा बहुत डिस्कशन कर लेंगे, उससे हमको ये पता लगेगा कि इनका रिएक्शन दूसरे एलिमेंट के साथ कैसा है, एसिड के साथ कैसा है, बेस के साथ कैसा है और बाकी एयर में कैसा है, पानी में कैसा है, उससे हमको थोड़ा सा आइडिया और लगेगा। तो दोस्तों लास्ट लेक्चर में हमने ये समझा था कि जो भी मेटालिक ऑक्साइड्स होते हैं, जो भी मेटालिक ऑक्साइड्स होते हैं उनका नेचर कैसा होता है, उनका नेचर होता है बेसिक। जो नॉन मेटालिक ऑक्साइड्स होते हैं उनका नेचर कैसा होता है, उनका नेचर होता है एसिडिक। जब metallic oxide basic in nature हो गया, non metallic oxide acidic in nature हो गया, तो अब हम इनका रिएक्शन भी कराएंगे। हम इनका रिएक्शन कराते हैं। पहला मेटल को जो है हम ये देखते हैं कि अगर एयर में रखते हैं मेटल को तो उनका ऑक्सीडेशन होगा। ऑक्सीडेशन मतलब क्या होता है, ऑक्सीडेंट का ऐड होना। जब ऑक्सीडेशन होगा एयर में तो उसको और हम बोलते हैं, दूसरा नाम है उसका burning. That means, that means क्या होता है, एक मेटल जो है, मेटल जो है, metal burns in air, metal burns in air. इसका एग्जाम्पल अगर लेंगे कि कौन सा मेटल जैसे हवा में निकालते हैं वो जलने लगता है, उसका एग्जाम्पल है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम क्या करता है, जैसे ही आप उसको एयर में निकालेंगे एक डैजलिंग फ्लेम के साथ, एक डैजलिंग फ्लेम के साथ वो बर्न होगा, वो जल जाएगा। तो हमको ये समझना होगा कि almost all metals, almost all metals, almost all metals combines with, combines with oxygen. ज़्यादातर most elements combine with oxygen, और क्या फॉर्म करते हैं कंबाइन करके, वो ऑक्साइड्स का फॉर्मेशन करते हैं। तो इसको अगर इक्वेशन फॉर्म में हम लिखेंगे कि सारे मेटल्स जो है ऑक्सीजन के साथ मिलके क्या बनाते हैं, ये बनाते हैं मेटल ऑक्साइड्स।
तो जो मेटल है ऑक्सीजन के साथ मिलके क्या बनाएगा, मेटल ऑक्साइड बनेगा। आप अब बोलेंगे कि सर एग्जाम्पल दीजिए, समझ नहीं आ रहा है। तो लो भाई एग्जाम्पल दे दिया। आप कॉपर ले लो, इसको ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराओ, अब देखोगे कि कॉपर ऑक्साइड बन गया, क्यूप्रिक ऑक्साइड जो बोलते हैं या जो भी आप नाम बोलते हो। तो चलिए आप बोलेंगे इक्वेशन बैलेंस नहीं है, लो भाई हम इक्वेशन बैलेंस भी कर दिए। तो ये से क्या बन गया, C U O. C U O is a metal oxide. मन नहीं भरा आपका, एल्यूमिनियम ले लेते हैं। एल्यूमिनियम का रिएक्शन हम कराते हैं ओ टू से, तो ये आपका जाना पहचाना केमिकल बनेगा A L two O three, ठीक है। अगर A L two O three बना, इसी O A L two O three को कभी कभार आप क्या बोलते हैं, सफ़ायर भी बोलते हैं, कभी कभार आप रूबी भी बोलते हैं, जो लाल कलर और ब्लू कलर का होता है। क्या होता है हम और आगे देखेंगे एलॉयज़ के बाद। फिलहाल ये समझ लीजिए A L two O three जो है सफ़ायर और रूबी का फॉर्मूला होता है। अब ये इक्वेशन हमने A L plus O two A L two O three लिख दिया। अब कुछ लोग जो होंगे साइंस बैकग्राउंड वाले, उनका मन मचल रहा होगा कि सर इक्वेशन बैलेंस अभी तक क्यों नहीं किया आपने। लो भाई कर देते हैं, एल्यूमिनियम दो है, यहाँ एक है, एल ऑक्सीजन दो है, यहाँ तीन है, तो एक कॉमन ग्राउंड पे पहुँचना है हमको, तो तीन दूनी छः कर देते हैं यहाँ पे, यहाँ दो कर दिए तो हमको यहाँ तीन लगाना पड़ेगा ताकि छः हो। अब एल्यूमिनियम यहाँ देखें तो दो दूनी चार हो गया, तो चार एल्यूमिनियम यहाँ करना पड़ेगा। इस तरह से ये देखिए इक्वेशन जो है वो बैलेंस हो गया, आपको भी शांति मिल गई होगी। अब चलिए, हमने देखा था कि मेटल ऑक्साइड जो होते हैं बेसिक इन नेचर होते हैं, लेकिन कुछ मेटल ऑक्साइड्स जो होते हैं, few metal oxides, please note this, few metal oxides, few metal oxides are both acidic as well as basic. हमने क्या पढ़ा था? हमने पढ़ा था कि जो मेटल्स होते हैं वो जनरली क्या होते हैं, बेसिक इन नेचर होते हैं। लेकिन हम अभी ये आपको बता रहे हैं, आप ये भी नोट कर लीजिए उसमें, क्योंकि एक साथ अगर बता देंगे तो आपके दिमाग में खिचड़ी पक जाएगा, और खिचड़ी बनता है तो टेस्ट ही आता है बस, है ना, फिर भूख लग जाती है थोड़ी देर में। तो क्या होगा, अभी हम आपको बता रहे हैं कि मेटल ऑक्साइड सिर्फ बेसिक नेचर ही नहीं शो करता है, कुछ मेटल ऑक्साइड्स ऐसे होते हैं जो एसिडिक नेचर भी शो करते हैं। हम सारे मेटल ऑक्साइड्स की बात नहीं कर रहे हैं, हम कुछ एक्सेप्शंस की बात कर रहे हैं। वो एक्सेप्शंस जो होते हैं वो ज़रूरी होते हैं और वो पूछे जाते हैं। इसका एविडेंस ये है कि कुछ दिन पहले बीपीएससी की ही एक परीक्षा में ये सवाल पूछा गया था जो मैं अभी बताने जा रहा हूँ। तो कुछ मेटल ऑक्साइड्स ऐसे होते हैं, there are only few metal oxides which are both acidic and basic. ऐसे मेटालिक ऑक्साइड्स जो both acidic and basic nature show करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स। उनको बोलते हैं हम एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स। अगर आप एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स देखेंगे, इसका ये मतलब होता है, हम क्या बोलते हैं, एम्फीबियंस। एम्फीबियन मतलब जो जमीन पे भी रहे और जो पानी में भी रहे। तो वैसा ही है एम्फोटेरिक, यानी कि जो एसिडिक भी है और बेसिक भी है। तो ऐसा एलिमेंट बताओ जो एसिडिक भी हो और बेसिक भी हो, या, या ऐसा एलिमेंट का ऑक्साइड बताओ जो एसिडिक भी है और बेसिक भी है। तो उसमें हम दो एग्जाम्पल हमारे जहन में आता है, वो दो एग्जाम्पल है एल्यूमिनियम ऑक्साइड और दूसरा है जिंक ऑक्साइड। एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड। एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड ये दो मेटल्स हैं और ऐसे मेटल सॉरी मेटल ऑक्साइड्स हैं, ऐसे मेटल ऑक्साइड्स हैं जो एम्फोटेरिक इन नेचर होते हैं, जो एम्फोटेरिक इन नेचर होते हैं। एम्फोटेरिक होने का मतलब होता है कि वो बोथ एसिडिक और बेसिक नेचर शो करते हैं। कहने का मतलब अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया कि which of the following element show amphoteric nature, तो आप लिखेंगे aluminium and zinc oxide show are the those metal oxides which shows both acidic and basic character, right. हमने एल्यूमिनियम ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड की बात की तो ये बताना भी आपको जरूरी होगा, ये समझना भी जरूरी होगा कि सोडियम और पोटासियम ये दोनों ऐसे मेटल्स होते हैं जो एकदम विगरसली रिएक्ट करते हैं। इतने विगरसली रिएक्ट करते हैं कि जैसे ही आप इनको केरोसिन ऑयल में इनको स्टोर करके रखते हैं, जैसे ही आप केरोसिन ऑयल से इनको निकालेंगे एक जोड़ का धमाका हो जाएगा, एक जोड़ का धमाका हो जाएगा। तो सोडियम और पोटासियम ऐसे मेटल हैं, ऐसे एलिमेंट हैं जो जैसे ही आप इनको ओपन एयर में निकालेंगे तो क्या होगा, एक्सीडेंटल फायर हो जाएगा। तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, इन दोनों को हम कहाँ रखते हैं, इन दोनों को हम केरोसिन ऑयल में रखते हैं। तो ये कुछ आप देखेंगे कि अजीब अजीब सी प्रॉपर्टी हो रही है। तो हमने बात की थी कि most of the metals combine with oxygen, तो ऑलमोस्ट ऑल में कुछ ऐसे मेटल्स भी होंगे जो कंबाइन नहीं करते हैं, चाहे आप कितना भी टेम्परेचर बढ़ा दीजिए। तो बिल्कुल हमारे पास एग्जाम्पल है, और वो एग्जाम्पल हो सकता है आप अभी पहन के रखे हों। वो एग्जाम्पल क्या है, गोल्ड एंड सिल्वर। गोल्ड और सिल्वर ऐसे मेटल्स होते हैं जो ऑक्सीजन से रिएक्ट नहीं करते हैं इवन ड्यूरिंग हायर टेम्परेचर्स। ज़्यादा टेम्परेचर होने के बाद भी ऑक्सीजन से रिएक्ट नहीं करते हैं, और यही वजह है कि इनकी चमक जो है हमेशा बरकरार रहती है, इनकी चमक जो है कभी कम नहीं होती। और यही वजह है कि आप लोग जो है, हम लोग जो क्या करते हैं, इसको पहनना पसंद करते हैं, एज एन ऑर्नामेंट यूज़ करते हैं इसको। तो हमने इससे देख लिया कि ऑक्सीजन में कैसा रिएक्शन होता है मेटल्स का। अब अगर ऑक्सीजन से मेटल का रिएक्शन हो गया तो वो कैसा नेचर शो करता है वो भी हम समझ गए, मेटल ऑक्साइड वाला फंडा समझ गए। कभी कभी ये क्वेश्चन पूछ लेता है, या नहीं पूछा अभी तक तो आप जरूर पूछेगा कि मेटल्स का रिएक्शन अगर पानी के साथ हो तो क्या होगा, मेटल्स का रिएक्शन अगर पानी के साथ हो तो क्या होगा। एकदम आपको जहन में रखने की ज़रूरत है। तो आप याद रखिए एक कॉमन जो फॉर्मूला है, जो कॉमन इक्वेशन हम यहाँ एक जता सकते हैं, बता सकते हैं कि मेटल को अगर हम पानी के साथ रिएक्ट कराते हैं तो ये क्या बनाता है, ये बनाता है मेटल ऑक्साइड और साथ में रिलीज करता है क्या चीज, हाइड्रोजन। वही मेटल ऑक्साइड वापस से अगर पानी से रिएक्शन करता है तो ये बनाता है मेटल हाइड्रोक्साइड। जो बीपीएससी का फोकस रहता है कि कौन सा गैस रिलीज होता है, तो मेटल को अगर हम पानी के साथ रिएक्शन कराएंगे तो हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है। तो आप बोलेंगे कि ठीक है भाई, आपने तो ये बोल दिया, तो अब बताइए कि क्या सारे मेटल्स, क्या सारे मेटल्स रिएक्ट करते हैं पानी के साथ? बिल्कुल भी नहीं। ये दोस्त साइंस की दुनिया है, इसमें हमेशा एक्सेप्शन होगा। हाँ, एक यूनिवर्सल ट्रूथ यहाँ एग्जिस्ट नहीं करता है। तो क्या, कौन सा मेटल है वो? पोटासियम है, सोडियम है। ये क्या करते हैं? ये वाटर के साथ विगरसली रिएक्ट करते हैं। ये क्या है? वाटर के साथ काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से रिएक्शन करते हैं और हैवी एनर्जी रिलीज करते हैं। हैवी एनर्जी रिलीज करते हैं। किस फॉर्म में एनर्जी रिलीज होगा? हाइड्रोजन के फॉर्म में एनर्जी रिलीज होगा। ठीक है, अब आप बोलेंगे कि ऐसा कौन सा मेटल है बताइए जो रिएक्शन ही नहीं करता पानी के साथ। तो आप याद रखिए, यहां लिख लीजिए मैग्नीशियम। मैग्नीशियम एक ऐसा मेटल है जो पानी के साथ रिएक्शन नहीं करता है। पानी कैसा? Cold water. कोल्ड वाटर के साथ मैग्नीशियम रिएक्शन नहीं करता है। वहीं अगर इसको हॉट वाटर के साथ रिएक्शन करा दें, वहीं अगर इसको हॉट वाटर के साथ रिएक्शन करा दें तो क्या बनाता है ये? ये बनाता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। और क्या रिलीज करेगा? हाइड्रोजन रिलीज करेगा। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजन करा सकता है कि मैग्नीशियम का बोलेगा कि आपको पानी के साथ रिएक्शन होगा तो बिल्कुल भी रिएक्ट नहीं करेगा। ठीक है, तो आपको वहाँ स्पेसिफाई करके देगा कि वो कोल्ड वाटर बोल रहा है या हॉट वाटर बोल रहा है। जनरली क्वेश्चन में कोल्ड वाटर ही आता है। तो आप क्या लिखेंगे, आप क्या टिक मारेंगे कि magnesium do not react with cold water. और हॉट वाटर के साथ अगर रिएक्शन कराते हैं तो क्या बनाता है? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। और क्या निकलता है उसमें? हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है। ठीक है, अब देखिए मैग्नीशियम देख लिए, सोडियम देख लिए, पोटासियम देख लिए। अब कुछ ऐसे एलिमेंट्स के नाम बताऊंगा मैं आपको, एकदम पिकुलियर एग्जांपल्स हैं ये, जैसे आयरन, जैसे एल्यूमिनियम, जैसे जिंक। ये तीनों ऐसे मेटल हैं जो do not react with either cold और hot water. Iron, aluminium, zinc ऐसे मेटल्स हैं जो ना तो कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं और ना हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं। तो आप बोलेंगे कि किसके साथ रिएक्ट करते हैं, तो भाई इनका तो अलग ही स्वैग है। ये क्या कहते हैं कि हम जो है वो सिर्फ और सिर्फ स्टीम के साथ रिएक्ट करेंगे। लो भाई, हम सिर्फ और सिर्फ स्टीम के साथ रिएक्ट करेंगे और स्टीम के साथ रिएक्ट करके हम बनाएंगे अपना मेटालिक ऑक्साइड। हम बनाएंगे अपना मेटालिक ऑक्साइड और कौन सा गैस रिलीज करेंगे? हाइड्रोजन गैस रिलीज करेंगे। तो आयरन, एल्यूमिनियम, जिंक ये तो ना तो कोल्ड के साथ रिएक्ट करेगा ना हॉट के साथ रिएक्ट करेगा। ये बोलेगा कि भाई हमारा अलग ही स्वैग है, हम स्टीम के साथ रिएक्ट करेंगे और हम रिएक्ट करके बनाएंगे मेटालिक ऑक्साइड प्लस हाइड्रोजन। तो ये सब हमने देखा कि कौन से एलिमेंट किसके साथ रिएक्ट करते हैं, पानी वानी में कैसे उनका बिहेवियर रहता है। पानी की बात कर लिए तो अब एसिड का भी बात कर लेते हैं। तो ऑलरेडी हम मेटल का रिएक्शन एसिड के साथ बहुत बार देख चुके हैं। तो जब मेटल का एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो कौन सा गैस रिलीज होता है? आपको एकदम जुबान पे होना चाहिए, हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है। जब मेटल का एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं और हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है तो कुछ ऐसा भी मेटल होगा या कुछ ऐसा भी एसिड होगा जहां H2 नहीं रिलीज होता होगा, तो वो हमको जानना जरूरी है क्योंकि सवाल वहीं से पूछेगा। तो आपको ये जानना जरूरी है कि जब मेटल, कोई भी मेटल रिएक्ट करता है HNO3 के साथ, यानी कि नाइट्रिक एसिड के साथ, नाइट्रिक एसिड के साथ, तो क्या है? No H2 gas is release, no H2 gas is released. जब HNO3 react करता है किसी भी मेटल के साथ तो कोई भी हाइड्रोजन गैस रिलीज नहीं होता है उसमें। And this is the exception and you must remember this. हम अगर HNO3 की बात कर लिए तो हमको एक चीज़ और याद आ गया इसको याद रख के कि अगर HNO3 को और HCl को हम ले लें कौन से रेशियो में, तो इसको ऐसे लिख, ऐसे लिखिए, HCl plus HNO3 को अगर आप ले लें कितने रेशियो में, थ्री इस टू वन के रेशियो में, तो ये एक अलग कंपाउंड बनाएगा जिसको हम बोलते हैं एक्वारेजिया। ये जो एक्वारेजिया है इसको एक और ब-, दूसरा नाम है इसका, वो नाम है रॉयल वाटर। ये रॉयल वाटर जो है ऐसा वाटर है जो रॉयल चीज़ों को, रॉयल जो मेटल्स हैं उनको डिसॉल्व कर लेता है। जो रॉयल एलिमेंट्स कौन है, रॉयल मेटल्स में कौन से आते हैं, आपके गोल्ड आ जाता है। तो जो एक्वारेजिया है वो क्या करता है, it has the capacity to dissolve the gold. अब गोल्ड को समझिए, एक्वारेजिया डिसॉल्व कर लेता है, जो बड़े-बड़े एसिड यानी जैसे H two S O four है वो भी नहीं कर पाता, वो अकेला एक्वारेजिया कर देता है। तो एक्वारेजिया किस चीज़ से बनता है, वो बनता है H C L plus H N O three से, जिसका रेशियो क्या होता है, थ्री इज टू वन होता है। दोस्तों हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है मेटल्स में अभी तक और लेक्चर काफ़ी लेंदी हो जाएगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम बाकी चीज़ कंप्लीट कर लेंगे। धन्यवाद।